हलो फ्रेंड्स मैं राम वर्मा आपका स्वागत करता हूँ इस योग निद्रा सेशन में यह एक विशेश प्रकार का योग निद्रा सेशन होगा जो आपको बहुत ही जल्दी योग निद्रा भी देगा और आपको हीलिंग भी देगा लेकिन उससे पहले कुछ बात हैं क्यों जरूरी है हमारे लिए योग निद्रा फ्रेंड्स 21 शताब्दी में जहां हमारे पास एक तरफ बहुत सारा धन है सफलता है बहुत अच्छे कडिया रहें महीं दूसरी और आप देखेंगे कि हम बहुत सारे तनावों से गरसित हैं आपको एक पैटर्न समझना होगा जिसे मेडिकल साइंस कहती है रेस्ट एंड अलर्टनेस हमारी बोड़ी कुछ देर के बाद रेस्ट में चले जाती है और तभी वो अलर्ट होती है लेकिन एकिसी शताब्दी में हमारे शरीर के इस साइकल को हमने तोड़ना शुरू कर दि तो पूरे दिन कभी भी आपको जो रेस्ट का जो साइकल है वो मिलता ही नहीं बलकि जहां आप काम करते हैं वहां पर आपको अलर्टनेस तो दी जाती है कि आप कोफी पिएंग चाय पिएंग है और आप यह अपक्षण नए है कि जाती कि आप रेस्ट में जाएं यानि कि," आप अलर्ट तो रहें लेकिन रेस्ट में ना जाएं तो बोड़ी अपने आपको रिचार्ज नहीं कर पाती है जिसके कारण हम और इंटरनल तनाव के शिकार हो जाते हैं यही कारण है कि 21 शताब्दी में हमें योग निद्रा जैसे खुब खुब सुरत मेडिटेशन के आवशकता है और मेरा ये लक्ष है इसमें कि आप मेडिटेशन को इस तरह से सीखें कि आप तेजी से इससे अपने प्रिणामों को पालें वक्त के अनुसार हर चीज बदल जाती है तो निश्चित रूप से जो मैं 25-30 सालों से लोगों को हेल्प कर रहा हूं उसमें योग निद्रा भी एक है मैं अपने तरीके से आपकी हल्प करूँगा और मैं चाहूंगा कि आप दिल से इसे आप करें और दिल से मैं चाहता हूं कि आप हमेशा स्वस्त रहें और आप एनरजेटिक रहें इसे करते हुए आप यही ध्यान रखें कि आप ना तो में पीछे बैटें अगर आप बस में हैं तो भी आप इसका आनंद ले सकते हैं इसका नाम मैंने रखा है क्विक योग निद्रा यानि किस तरह से आप जल्दी से जल्दी अपनी योग निद्रा में खो जाएं शुरू करते हैं शांत बैठें या फिर लेट जाएं अगर आ आप बैठें हैं तो अपनी इस्पाइन को रीड को सीधा रखेंगे और अगर आप लेटे हुए हैं तो आप एक ही पोस्चर में लेटेंगे कमर के सारे लेटेंगे अपनी हतेलियों को आकाश की तरफ कर लेंगे दोनों पैरों के बीच में दोनों पंजों के बीच में आप करीब करीब बार है से पंदरे इंच का डिस्टेंस की रीड कर सकते हैं ताकि आप आराम से लेटे रहें आँखों को कॉमलता से बंद कर लें और अब आप इमेजिन करेंगे कि आपके नाक के छेट आपके पैरों के पंजों में हैं आपके टोज में हैं और आप अपने कल्पना में जो भी सांस लेंगे जो भी सांस छोड़ेंगे अपनी कल्पना में वो सांस आप अपने पैरों के पंजों से लेंगे पैरों के पंजों से ही आप उन सांस को छोड़ेंगे मानो आपके नाक के छेत पैरों के पंजों में है शुरू करते हैं शान्त भाव से बैठें या लेट जाएं और अब हम पहले सांस के तैयारी करेंगे पैरों के पंजों से सांस लेना शुरू करें इन्हेल करना शुरू करें और इस सांस को आप लेते हुए कल्पना करें कि यह सांस आपके पैरों के पंजों से आपके घुटनों तक आ रहा है जैसे ये घुटनों तक आ जाए मन में बोलिए वन या एक सांसों को नूर्मल कर लिजिए और अब आप अपनी अटेंशन को अपनी अवेरनेस को अपने पैरों के पंजों से अपने घुटनों तक लाएं यानि कि इस रिजन को देखते रहें और अब आप इमेजिन करें कि ये पार्ट पैरों के पंजों से आपकी घुटनों तक का यह हिस्सा पूरी तरह से रिलेक्स हो रहा है निद्रा में जा रहा है सबसे पहले कल्पना करें कि आपके पैरों के पंजे शांत हो रही हैं आपके तलवे, आपके टकने, आपकी पिंडलिया, आपके घुटने शान्त हो गए है, कल्पना करें कि आपके इसकिन पोरी तरह से शान्त हो रही है इस भाग में, धीरे धीरे आप अपनी अवेरनेस को थोड़ा और गहराई तक ले जाएं और महसूस करें कि इस भाग में आपकी सभी मांश पेशिया, रिलेक्स हो रही है, निद्रा का आनंद ले रही है, और गहराई तक कल्पना करें कि आपकी हड्डियां शान्त हो रही है, हड्डियों के अंदर आपका बोन मैरूप, जो आपके लिए जीवन डाता है, वे पूरी तरह से शान्त और रिलेक्स हो रहा है, इस भाग में आप शान्ती की फीलिंग को कोई भी एक नया रंग दे सकते हैं, मधुर रंग, जिसे आप तैरते हुए देख सकते हैं पैरों के पंजों से घुटनों तक, अब हम नए सांस की तैयारी करेंगे, एक नया सांस लेना शुरू करें पैरों के पंजों से और कल्प ना करें के ये फीलिंग आपके गुटनों से उपर की तरफ आ रही है, इन्हें अपनी बेल्ट अपनी कमर तक आने दें, इन्हें यहीं पर लोक कर दें, मन में बोले आपकी बेल्ट तक, आपकी कमर तक, आपकी विष्ट तक सभी अंग शांत हो रहे हैं, सबसे पहले आप पैरों के पंजों से अपनी बेल्ट तक की त्वेचा को शांत पूरी तरह से शांत होते हुए, निद्रा में जाते हुए, महसूस करना शुरू करें। अपनी अटेंशन को गहराई तक ले जाएं और कल्प ना करें के, पैरों के पंजों से आपकी बेल्ट तक, आपकी सभी मांश्वेशियां पूरी तरह से शांत और रिलेक्स्ट हो रही हैं, आपकी मांश्वेशियां निद्रा का आनम्द ले रही हैं। इस भाग में आपकी हड्डियां, आपकी नसें पूरी तरह शांत हो गई हैं। कल्प ना करें के इन खुबसूरत फिलिंक का एक कलर अब आपके पैरों के पंजों से आपकी बेल्ट तक, आपकी कमर तक तेर रहा हैं। आपकी बेल्ट से उपर की तरफ जा रही हैं। और जैसे ही आपकी गर्दन तक जाएं। मन में बोलें थ्री या तीन और अब आप अपनी सांसों को पूरी तरह से नौर्मल कर दें। धीरे धीरे आप पैरों के पंजों से अपने गर्दन तक सभी अंगों को शांत वे रिलेक्स होते हुए देखें। अपनी चाथी को पूरी तरह से रिलेक्स करते हुए अपने कंधों को बाजों को कोहनी को भुजाओं को अपनी हतेलियों को उगलियों को अपने पेट को अपनी गर्दन को पूरी तरह शांत होते हुए देखें। अपनी रीड को और अपनी कमर को पूरी तरह से शांत होते हुए देखें। कल्प ना करें के पैरों के पंजों से आपकी गर्दन तक सभी अंग इस खूब सुरत निद्रा का आनंद ले रहे हैं पैरों के पंजों से गर्दन तक खूब सुरत रंग को प्रवाइत होते हुए आप देख सकते हैं कल्प ना करें के अब आपका हर देश शान्थ हो रहा है आपके लंगस भी शान्थ हो रहे है कल्प ना करें आपकी किड़नी जापका लिवर आपका पैन किरिया जापकी आते आपकी रीट आपकी वोकल कोड पूरी तरह से शान्थ हो गई है पैरों के पंजों से आपके गर्दन तक आपका श्रीर पूरी तरह से निद्रा का आनन्द ले रहा है इस भाग में आप एक खुब्सुरत सी सम्मेदना, खुब्सुरत सी फीलिंग का एहसास कर रहे है शांद और शांद गहराई तक और गहराई तक अब हम एक नए सांस की तैयारी करेंगे एक बार फिर अपने पैरों के पंजों से कल्पना में एक सांस लेना शुरू करें लंबा सा और इमेजिन करें कि आपकी ये फीलिंग आपकी गर्दन से आपके सर की चोटी तक पहुँच गई है सर की चोटी पर लाकर इन्हें यही पर लोक कर दें और मन में बोले फोर या चार सांसों को पूरी तरह से नॉर्मल कर दें और अब आप कल्पना करें कि ये खुबसुरत सी वेलनेस की फीलिंग अब आपके जबडे में आपकी ठोड़ी आपके गालों में आपकी नाक, आपकी आँखों में आपके माथे और आपकी स्काल में पूरी तरह से फैल रही है बैक ओफ यूर्नेक, आपके कानों में आपकी कनपटी पर सब जगा ये खुबसुरत सी फीलिंग फैलती जा रही है सांसों को नॉर्मल रखें लेकिन यही कल्प ना करें के आप सांसों को पैरों के पंजों से ले रही है सांस के साथ ये खुबसुरत सी फीलिंग पैरों के पंजों से सर की चोटी तक जाती है और सांस छोडती हुए सर की चोटी से ये फीलिंग सा travel करती हुई पैरों के पंजों तक जाती है इस प्रक्रिया को दोराते रहें एक बार फिर कल्पना करें कि आप सांसों को पैरों के पंजों से लेते हुए इन खुबसुरत फिलिंग को बढ़ाते हुए उपर तक अपने सर की चोटी तक लाते हैं और सांसों को छोड़ते हुए सर की छोटी से ये खुरसुरत फीलिंग्स आपके पैरों की पंजों तक चली जाती हैं और इस तरह से आप शरीर के एक एक भाग को पूरी तरह से रिलेक्स करते हुए गहरी नीत का एसास कर रहे हैं छोड़ी जी सब कुछ दिला शान आपका हिर्दे शान्त हो रहा है आपके विचार शान्त हो रहे है आपकी सांसे शान्त हो रहे है आपका मस्तिष्ख पूरी तरह से शान्त हो रहा है आपकी मांस पेशिया, आपकी स्किन, आपकी हड्डिया, आपकी नसे और आपकी साथ ट्रिलियन सेल्स पूरी तरह से शान्त हो रही है शान्ती की इन फिलिंग्स को हर काउंट के बाद डबल करते रहें 6. Double your relaxation 5. Double your relaxation 4. Shant थ्री, पूरी तरह शान्त कर दो, टू, वार, एंड जी, पूरी तरह अपने आपको शान्त करके इनको शुरत सम्वेदनाओं का आनंद लेते हुए, अब मन ही मन कोई संकल्प लें, जो आप पूरा करना चाहते हैं, संकल्प बहतर जीवन का, संकल्प किसी लक्ष को पूरा करने का, इस वक्त आप अपने खुब सुरत अलफा स्टेट में हैं, आपका उच्छे तन्मन किसी भी संकल्प को लेने के लिए तयार है, मैं अमीर हो रहा हूँ, मैं युवा हो रहा हूँ, मैं स्वस्थ हो रहा हूँ, मैं जीवन की खुशियों को ब्राप्त कर रहा हूँ, कोई भी संकल्प या सभी संकल्पों को लेते रहे, शांत बैटकर अपने मानस पटल पर अपने आपको उमीर बनते हुए देखें, संकल्प में नई जान डालें, अपने आपको सुस्त होता हुआ देखें, अपने लक्षों को पाहर करते हुए देखें, इस प्रकार आपने अपनी योग निद्रा से उत्पन एलफा स्टेट का बेहतर परियोग करना सीख लिया है। कुछ और पल इसी शांत मुद्रा में आप इस अनुभव का आनंद लेते रहें। अपने आपको रिलेक्स करते रहें। मन में अपने संकल्पों को धोराते रहें। कोई भी विचार और ना आएगा ना जाएगा। आप अपने संकल्पों के साथ चूड़े रहें। संकल्पों के साथ चूड़े रहें। शांत भाव से अपने को रिलेक्स करते रहें। संकल्पों को धुड़ाते रहें। इन खूब सूरत सम्वेधनाओं का आनंद लेते हुए, अब आप अपनी चेतना में लोटेंगे वन आप अपनी चेतना में लोटना शुरू करें तू, अपने हातों की उंगलियों को, पैरों की उंगलियों को हिलाना शुरू करें, आखे बंद रखें थ्री, अपने हतेलियों को रगड़ें, उनमें गर्माहट लाएं और अपनी आखों पर रख लें धीरे धीरे अपनी आँखों को अपनी हतेलियों के नीचे के अंदकार में खोलना शुरू करें और पूरी तरह से अपनी चागरत अवस्था में आ जाएं अपने शरीर को पिलाएं डुलाएं चारो तरफ देखें और इस प्रकार आप अपनी रेस्ट और अलर्टनेस के साइकल को पूरा कर चुके हैं अगले चार पाच घंटों तक ना तो आपको आलस से आएगा और ना ही आपको थकान का अनुबाव होगा इतना ही नहीं आपने अपने संकल्पों को अपने अवचेतन मन को दे दिया है आपका अवचेतन मन उन पर इसी समय से काम करना शुरू कर देगा फ्रेंड्स मैं आपके साथ ये भी शेयर करना चाहता हूँ कि इन पलों में आपने अपने तनाव के केमिकल्स को पूरी तरह से बंद कर दिया था अपने शरीर में निकलना और साथ ही आपने अपनी वेलनेस, अपनी सिहत को बेतर करने वाले केमिकल्स को रिलीज करना भी शुरू कर दिया था दिन में अगर आप एक बार इस प्रक्रिया को दोराएं तो आप मिश्चित रूफ से अपने बुढ़ापे को, अपनी बीमारियों को और अपनी अंग्जाइटी को अपने से दूर रखेंगे यह आपके लिए अनेखों फाइदे लाएगा मैं भी आपकी सेहत, आपकी तरक्की और आपके बेतर भविश्य की खामना करता हूँ अगर अभी तक आप में मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लिजेगा जल्दी ही मैं योग निद्रा के साथ और नए संकल्पों की बात करूँगा ताकि आप अपने सबकोंशिस माइंड को सही तरीके से प्रुब्रेम करते रहे और अपना मन पसंद जीवन जीए धन्यवाद